औरतें अक्सर खाना बनाते वक्त करती हैं। यह नौ गलतियाँ। खाना बनाना एक कला है, जिसमें मसालों और कुछ तकनीकी चीज़ों को ध्यान में रखें तो आप kitchen मैजिक कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए यह कला आसान हो सकती है और कुछ के लिए शायद नहीं। कुकिंग अपने आप में एक स्किल सेट है जो हर किसी के पास हो सकता है, लेकिन हर कोई इसमें महारत हासिल नहीं कर सकता है। एक कारण है कि हम अपने घरों में जो खाना खाते हैं, उसका स्वाद रेस्टोरेंट से इतना अलग होता है। अब हम जानते हैं कि हम सभी मास्टर शेफ नहीं हो सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे तरीके हैं जिन्हें हम अपने दैनिक खाना पकाने में शामिल कर सकते हैं जो भोजन के स्वाद और गुणवत्ता दोनों में सुधार करेंगे। कभी-कभी हम यह सोचकर खाना पकाने के उन स्टेप्स को छोड़ देते हैं कि हम इनके बारे में अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन वास्तव में हम छोटी-छोटी गलतियां कर बैठते हैं जो भोजन के स्वाद को प्रभावित कर सकती हैं। इसीलिए हमने खाना पकाने में होने वाली बहुत ही सामान्य गलतियों की लिस्ट तैयार की है जो हम अपनी kitchen में कई बार करते हैं, लेकिन हम उन पर गौर करें तो परिणाम बेहतर हो सकते हैं। आइए जानते हैं ऐसी नौ गलतियां जिन्हें हम अक्सर खाना बनाते वक्त करते हैं। नंबर एक, पैन या कढ़ाई को सही से गर्म करें। जो लोग अपने पैन या कढ़ाई को पहले से गर्म नहीं करते हैं, वे अक्सर उनकी चीजें चिपक जाते हैं या कुकिंग करने में मुश्किल होती है। किसी भी तेल या सामग्री को जोड़ने से पहले कम से कम पाँच मिनट के लिए अपने पैन या कढ़ाई को लो मीडियम हीट पर गर्म करना सुनिश्चित करें। यह खाने पकाने को आसान बनाने में मदद करेगा और कुछ भी चिपकने से रोकेगा। नंबर दो, तेल के गर्म होने का इंतजार नहीं करना। जो लोग तेल के गर्म होने का इंतजार नहीं करते हैं, अक्सर उनका खाना तवे या बर्तन में चिपक जाता है। कड़ाही में तेल डालें और इसे गर्म होने के लिए कुछ मिनट दें। आप अपने तेल में खाने का एक छोटा टुकड़ा डालकर भी उसके तापमान का परीक्षण कर सकते हैं। अगर यह तुरंत सिकने लगे तो समझिए कि यह तैयार है। नंबर तीन, सभी चीज़ों को एक साथ न डालें। यह खास तौर पर गलत हो होता है जब लोग खाना पकाने के दौरान पैन को एक साथ भर देते हैं। इससे खाना बाहर से तो जल सकता है और अंदर से कच्चा हो सकता है। इसलिए अच्छे परिणामों के लिए हर आइटम के बीच पर्याप्त जगह दें और बैचों में पकाएं।
नंबर चार, कुकिंग प्रोसेस को दौरान जल्दी लहसुन डालना। मिन्स या कटा हुआ लहसुन तुरंत डालना आम बात है और यह कई उदाहरणों में काम कर सकता है, लेकिन अगर आप सब्जियों को बहुत ज़्यादा समय तक भून रहे हैं तो यह अक्सर जली हुई या कड़वी हो जाएगी। लहसुन को अन्य सामग्री के साथ मिलाएं और कम समय के लिए पकाएं ताकि आप जलाए बिना इसके स्वाद का मज़ा ले सकें। नंबर पाँच, तेज आंच पर खाना बनाना। जब लोग तेज आंच पर पकाते हैं तो अक्सर उन्हें जले हुए भोजन या बहुत नरम सब्जियां मिलती हैं। सी फूड या सब्जियों जैसे नाजुक खाद्य पदार्थों को पकाते समय आंच को खासतौर से कम करना सुनिश्चित करें ताकि वे ज़्यादा न पकें या जलें। इससे उन्हें खस्ता और स्वादिष्ट बनाए रखने में मदद मिलेगी। नंबर छः, भोजन को पर्याप्त रूप से हिलाना या पलटना नहीं। जो लोग अपने भोजन को पर्याप्त रूप से हिलाते या पलटते नहीं हैं, अक्सर उनके पैन या कढ़ाई के तले में चीजें चिपक जाती हैं। हर कुछ मिनटों में सब चीज़ों अच्छी तरह से हिलाना सुनिश्चित करें। यह सभी चीज़ों को समान रूप से पकने और कुछ भी चिपकने से रोकने में मदद करेगा। अगर आप चाहें तो अपनी डिशेस को बेकिंग प्रक्रिया के बीच में भी घुमा सकते हैं। नंबर सात, नमक इस्तेमाल सही से करें। अगर आप अपने खाने में बहुत ज़्यादा नमक मिलाते हैं तो यह जल्दी से अन्य सभी फ्लेवर्स पर हावी हो सकता है। अपने नमक डालते वक्त थोड़ी समझदारी के साथ इसका उपयोग करें। अगर किसी डिश में नमक कम होगा तो आपके पास थोड़ा और डालने का विकल्प होता, लेकिन एक बार ज़्यादा नमक जोड़ दिए जाने के बाद आप इसे वापस नहीं ले सकते हैं, इसलिए सावधान रहें कि ओवरबोर्ड न जाएं। नंबर आठ, गर्म तेल में ठंडी चीजें न डालें। बहुत से लोग अपने घर में पनीर और फ्रोजन फूड आइटम को फ्रिज में रखते हैं। इन्हें फ्राई करते वक्त फ्रिज से सीधा निकालकर कभी भी गर्म तेल फ्राई न करें। इन्हें पहले रूम टेम्परेचर आने दें, उसके बाद ही सब्जी बनाएं। नंबर नौ, ओवर कुकिंग करना। जब लोग सब्जियों को ज़रूरत से ज़्यादा पकाते हैं तो वे नरम और कोमल होने के बजाय बेजान हो जाती हैं। इससे इससे उनके स्वाद पर तो प्रभाव पड़ता ही है, साथ ही वह आकर्षक भी नहीं रहती है। सही रिजल्ट के लिए अपनी सब्जियों को तब तक पकाना सुनिश्चित करें जब तक कि वे नरम न हों और उनका अच्छा रंग भी बरकरार रहे। आशा करती हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।
अगर वीडियो पसंद आए हो तो इसे अपने दोस्तों और परिवार में शेयर करें और आगे भी अच्छी अच्छी जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।